अब हम प्रॉब्लम देखते हैं सोर्स और सिंक फ्लो पे। तो पहले हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 70। तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है, determine the velocity of flow निकालना है एट रेडियाई कितना है, 0.4 metre, 0.2 metre, 0.4 metre and 0.8 metre पे। When the water is flowing radially outward in a horizontal plane from a source, जिसका कि स्ट्रेंथ आपको दिया है 12 मीटर स्क्वायर पर सेकेंड। तो देखिए हमको वेलोसिटी निकालना है। ये आपका इस तरीके का डायग्राम है, ये सोर्स है, सोर्स से रेडियली आउटवर्ड आपका पानी इस तरीके से फ्लो हो रहा है, ठीक। तो देखिए स्ट्रेंथ ऑफ the source आपको दिया है, यहाँ से क्यू डिस्चार्ज कितना हो रहा है 12 मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, और रेडियल वेलोसिटी हमें निकालना है। हम जानते हैं U R is equal to Q divided by 2 pi R। तो देखिए हमको वेलोसिटी ऑफ फ्लो निकालना है जब रेडियस कितना है 0.2 मीटर। तो देखिए क्यू की वैल्यू मैंने पुट कर दिया that is 12, 2 pi r, r की जगह वैल्यू पुट कर दिया that is 0.2। तो देखिए 0.2 मीटर पे जो पानी की स्ट्रेंथ, पानी की जो वेलोसिटी आ रही है that is 9.55 metre per second. फिर रेडियाई मैंने कितना लिया, रेडियस मैंने 0.4 मीटर लिया। फिर मैंने लिखा Q divided by 2 pi r, r कितना पुट करा 0.4, तो वहाँ पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी आ रही है 4.77 मीटर पर सेकेंड। फिर मैंने क्या करा, रेडियस कितना लिया 0.8 लिया, तो Q divided by 2 pi r करा, r कितना पुट करा 0.8। अब रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आ रही है 2.88 मीटर पर सेकेंड। तो देखिए यही चीज़ हमने थ्योरी में पढ़ा था, जैसे जैसे सेंटर से आप दूर जाएंगे पानी की वेलोसिटी आपकी कम होती जाएगी। तो देखिए यहाँ से जब आप यहाँ पे आ रहे हैं 0.2 मीटर पे वेलोसिटी 9.55 मीटर पर सेकेंड है, आप थोड़ा और आ गए 0.4 मीटर पे वेलोसिटी आपकी कम हो गई 4.77 मीटर पर सेकेंड, और आगे आप चले गए 0.8 मीटर पे चले गए, वेलोसिटी आपको मिल रही है 2.38 मीटर पर सेकेंड। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, रेडियल वेलोसिटी हम निकाल लेते हैं। फिर हम एक और प्रॉब्लम देखते हैं इस पे, प्रॉब्लम नंबर 71। तो देखिए ये अच्छा प्रॉब्लम है, क्या बोल रहा है, two discs are place in a horizontal plane one over the other. देखिए दो डिस्क एक के ऊपर एक रखी हुई है। Water enter at the centre of the lower disc and flow radially outward from the source, जिसका स्ट्रेंथ आपको दिया है 0.628 metre square per second. The pressure at the radius 50 mm पे जो प्रेशर है that is 200 kilo newton per metre square का है।
Find the pressure in kilonewton per metre square at the radius 500 mm पे, ठीक है, 500 mm पे प्रेशर कितना होगा ये निकालना है हमें। निकालना है stream function at an angle of 30 degree and 60 degree पे हमको निकालना है, स्ट्रीम फंक्शन निकालना है। हम जानते हैं if size 0 पे थीटा कितना है, 0। हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसको सॉल्व करने के लिए एक हमको बर्नौलिस इक्वेशन आना चाहिए। तो देखिए बर्नौलिस इक्वेशन क्या बोलता है, that is P by rho g plus V square by 2g plus Z is equal to constant होता है। P by रो जी क्या होता है, प्रेशर हेड होता है। V square by 2g क्या होता है, वेलोसिटी हेड या काइनेटिक हेड होता है, प्लस Z क्या होता है, डेटम हेड होता है। इन तीनों का सम हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो इन दोनों का सम क्या होता है, हमेशा कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पे हमने जो दो प्लेट लिया है वो हमने हॉरिजॉन्टल रखा हुआ है, ठीक है, इसलिए Z1 और Z2 की वैल्यू क्या होगी, बराबर होगी। इसलिए हम क्या करेंगे, इसको हटा देंगे, ठीक है, इसको हटा देंगे। मतलब P by rho g plus V square by 2g is equal to constant. मतलब हम लिख सकते हैं P1 by rho g plus V radial 1 का whole square by 2g plus P2 by rho g plus U radial 2 point का होल स्क्वायर बाय 2g। ये हम बना सकते हैं। हम तीसरे चैप्टर में बर्नौलिस इक्वेशन का डेरिवेशन देखेंगे। अब इस वाले चैप्टर में चूंकि इसका ज़रूरत पड़ रहा है इसलिए मैंने थोड़ा सा हिंट आपको दिया है। हमें क्या निकालना है, pressure at the radius 500 mm पे निकालना है। हमको प्रेशर दिया है, कितने पे दिया है, 50 mm पे दिया हुआ, 500 mm पे निकालना है। तो देखिए आपको Q दिया हुआ है, स्ट्रेंथ दिया हुआ है, आपको P1 दिया हुआ है, आपको P2 निकालना पड़ेगा। आपको पहले आपको क्या निकालना है, प्रेशर निकालना है, ठीक है। अब देखिए रेडियल वेलोसिटी 1 निकाल रहे हैं हम, कहाँ पे निकाल रहे हैं, जहाँ पे रेडियस कितना है, 50 mm है। रेडियस जहाँ पे 50 mm है वहाँ पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आएगी वो निकालेंगे हम। फिर हम निकालेंगे जहाँ पे रेडियस 500 mm है वहाँ पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आएगी ये हम निकालेंगे। तो जहाँ पे रेडियस 50 mm है वहाँ पे देखिए रेडियस मैंने किस में पुट करा है, मीटर में पुट करा है। Q की वैल्यू आपकी कितनी है, 0.628 है और रेडियस आपका कितना है, 50 mm, इसको मीटर में पुट कर दिया। वहां पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी आपकी कितनी आई। अब जहां पे रेडियस कितना है, 500 mm है, वहां पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आएगी वो निकालेंगे। 500 mm को मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया, that is 0.5 metre हो गया। Q की वैल्यू तो सेम है दोनों के लिए, तो वहां पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आएगी, 0.2 मीटर पर सेकंड आएगी। तो ये मान लीजिए यहाँ पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आई, 2 मीटर पर सेकंड। यहाँ पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी आई, 0.2 मीटर पर सेकंड। इसको मैंने बोला it is the 0.1 और इसको मैंने बोला it is the 0.2। आपको यहाँ पे प्रेशर दिया हुआ है जहाँ 50 mm, ये आपका 50 mm है, this is 50 mm, और ये आपका कितना है, ये आपका 500 mm है। तो 50 mm पे आपको प्रेशर कितना दिया है, 20 kilo newton per metre square दिया है। 500 mm पे प्रेशर आपसे पूछा है, तो आपने इन दोनों पॉइंट के बीच में बर्नौलीज थ्योरम लगा दिया। बर्नौलीज थ्योरम क्या बोलता है, ये बर्नौलीज इक्वेशन की इक्वेशन है। तो देखिए हमें क्या निकालना है, हमें P2 निकालना है, यहाँ पे प्रेशर निकालना है। तो देखिए P1 आपको दिया हुआ है, it is our P1, ये देखिए it is our P1। P1 कितना दिया, 200 किलो न्यूटन, किलो में दिया है, मैंने इसको न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में लिख दिया। डेंसिटी ऑफ वाटर आप जानते हैं that is 1000, जी आप जानते हैं that is 9.81। Radial component of velocity at point 1, 1 पे रेडियल कंपोनेंट ऑफ वेलोसिटी कितनी है, that is 2 metre per second, यहाँ पे मैंने 2 मीटर पर सेकंड लिख दिया, डिवाइडेड बाय 2g, 2 into 9.8 कर दिया, इक्वल टू P2 आपको निकालना है, तो P2 by rho g, rho g आपका कितना होगा, रो होगा 1000 और जी कितना होगा 9.81 होगा। Radial component of velocity at point 2, 2 पे आपने रेडियल कंपोनेंट निकाला जो कि कम आएगी 1 से, ये आपने लिख दिया 0.2 का whole square divided by 2 into 9.81। तो देखिए इसको जब आप सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of P2, इतने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर आपका P2 की वैल्यू निकल के आ जाएगी। अब सेकंड इसमें क्या करना है, stream function at angle 30 degree and 60 degree निकालना है। साई इक्वल टू 0 है, कहाँ पे, जब थीटा इक्वल टू 0 है। तो देखिए इसका हम सेकंड पार्ट करते हैं। तो देखिए हम जानते हैं psi is equal to Q theta divided by 2 pi। तो देखिए जब थीटा आपका कितना है 30 डिग्री, यहाँ पे ध्यान रखिएगा थीटा हमको रेडियन में पुट करना है। थीटा 30 डिग्री पे साई आपका कितना होगा, ठीक है। तो देखिए ये Q divided by 2 pi कर दिया, थीटा को मेरे को रेडियन में लेना है, ये डिग्री में दिया हुआ है, ये डिग्री में दिया हुआ, तो इसमें पाई बाय 180 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो थीटा आपका रेडियन में आ जाएगा। तो इससे साई की वैल्यू आपकी आ जाएगी that is 0.0523 metre square per second. इसी तरह जब थीटा आपका 60 डिग्री रहेगा तब साई कितना आएगा, हम सेम यही वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, psi is equal to Q theta divided by 2 pi। ये क्यू हो गया, ये 2 पाई हो गया। यहाँ पे थीटा रेडियन में पुट करना, आपको डिग्री में दिया है तो डिग्री में पाई बाय 180 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो साई की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी। तो इस तरीके से हमें ये प्रॉब्लम करना है। Thank you.